सुखद लगती है।
आर एस एस प्रमुख मोहन भागवत ने कांग्रेस नेता राहुल गांधी पर बिना नाम लिए निशाना साधा है।
वैसे स्वतंत्रता के पचहत्तर वर्ष के बाद इस प्रकार सुखद भावनाओं का जैसा कर रहे, वैसे चिंतित करने वाला दृश्य भी हमको परिस्थिति में मिल रहा है।
मोहन भागवत ने नाम लिए बिना राहुल को नसीहत देते हुए कहा कि विदेशों में जाकर देश की बदनामी ना करें।
इसी समय देश में कितने जगह कितने प्रकार के कलह
आर एस एस प्रमुख ने कहा कि देश के बाहर जाकर भारत को नीचा दिखाने वाले देश के दुश्मन हैं।
और हमें भूल रहे हैं कि हम एक देश है, हम एक जन है, ये भी दिखाई देता है। अच्छा, केवल यही होता तो जा जा के प्रबोधन करके इसको ठीक करते, लेकिन इसको हवा देने वाले भी लोग हैं। राजनीति चलती है, हमारा प्रजातंत्र है, अनेक दल अनेक विचार रहेंगे, सत्ता के लिए स्पर्धा रहेगी, रहती है, ये पद्धति है, परंतु उसकी भी एक मर्यादा होती है। ये सारे देश के राजनीतिक दल है, एक दूसरे पर टीका टिप्पणी उनको करनी ही पड़ती है, करे जितनी अधिक कर सकते करे, परंतु लोगों में विसंवाद उत्पन्न न हो, अपने देश के गौरव को कोई लांछन न लगे, आपस में लड़ाई झगड़ों को हवा न मिले, इतना विवेक तो रखना चाहिए, लेकिन नहीं दिखाई देता।
नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान।
इससे पहले राहुल गांधी ने अमेरिका के वाशिंगटन प्रेस क्लब में केंद्र की मोदी सरकार पर अर्थव्यवस्था, महंगाई और बेरोजगारी को लेकर हमला बोला।
What we see on the ground is massive unemployment and dramatic increase in prices. And these, this is uh, one of the reasons we won the Karnataka election, was that there was a feeling uh, in India that there is a set of people who have a huge amount of wealth, and then there's a large mass of Indian people who are poor and struggling. Uh, huge income disparities and unemployment. I think it's, it's a forty-year high for unemployment. So to say that the economy is doing well, uh, I, I don't quite agree with it. Mm-hmm.
वहीं राहुल गांधी के वाशिंगटन प्रेस क्लब में केंद्र सरकार की आलोचना करने पर पूर्व बी जे पी नेता नवीन जिंदल ने राहुल गांधी पर तीखा पलटवार किया है।
ऐसी एक व्यक्ति जो कि भारत माँ की कोख में जिसने जन्म लिया, जिसके परिवार ने करीब छह दशकों तक भारत पर सत, भारत की सत्ता पर राज किया, वो निर्लज नीच किस्म का व्यक्ति विदेशी धरती पर जाकर के भारत का अपमान करता है।
एक सौ चालीस करोड़ भारतीयों द्वारा चुनी गई सबसे लोकप्रिय सरकार और इस देश के ही नहीं बल्कि पूरे विश्व के सर्वमान्य नेता नरेंद्र मोदी जी का अपमान करता है, वो नीच किस्म का निर्लज्ज पापी व्यक्ति, उसको इस देश की जनता कभी माफ नहीं करेगी।
उधर दूसरी तरफ कांग्रेस की प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत ने बीजेपी पर हमला करते हुए कहा कि राहुल गांधी इस समय अमेरिका में हैं तो चरण चुंबकों का व्यस्त होना स्वाभाविक है।
राहुल गांधी जी लगातार आपको आईना दिखाते हैं और लोकतंत्र में यह जरूरी है करना, क्योंकि जितना आईना सरकार देखेगी उतना समाधान ढूंढेगी। अब ये अलग बात है कि जो आईने में आपको सच दिखता है वो सच कड़ुआ है। बेरोजगारी का, महंगाई का, आर्थिक असमानता का, चीन का, अडानी का, उससे घबराकर आप उल जलूल बातें करते हैं। अरे मोदी विरोधी, अरे देश विरोधी। अरे भैया, देश की बात करना मोदी विरोधी कब से हो गया? और मोदी जी देश से ऊपर है क्या?
बता दें कि कांग्रेस नेता राहुल गांधी इस समय अमेरिका के दौरे पर हैं। इस दौरान वो अपने संबोधनों में केंद्र की मोदी सरकार को निशाना बना रहे हैं।